यह आपकी Hyundai XTAR का टॉप वेरेंट जो आता है SX Optional Connect उसका यह AMT वाला वेरेंट है और इसमें dual tone और single tone का option है यह single tone वारा कलर है इसकी प्राइज अपको पर जाती अल्मोस गौहाटी में 11.25 लाक्स अन्रूट की में बात करो यहाप एच शेप के अपको LED DRS मिल जाते हैं वाइ सब्सक्राइबर कही है मतलब मेटल नहीं है और यह एक्सपो स्कुरूज बूज नहीं है बस इसे डिजाइन एलिमेंट सही है सब और ग्राउंट क्लेरेंस अपको अच्छी मिल जाते हैं अल्मोस 185 mm की ग्राउंट क्लेरेंस है और इंजिन की बाब करें कोई भी सब्सक्राइब नहीं मिलेगी बाट यह ठीक ठाग आप मतलब कर लेंगे इसमें अजस्ट और अंडर बोड़ी कवरिंग भी नहीं है ओवराल उट भी काफी है और यह इसको अवरल साइट का लूक अब देख सकते है यह पर अपको पता चल जाएगे कि AMT है कि नहीं वह स्म 15-inch के टार से अगर 16 होते तो अच्छा होता बटियाइच होगे और 185 mm की ग्राउंड क्लियांस में निकाई दी वन अप दे बेस्ट इन दर सेगमेंट आप कह सकते है पन जैसा ही ग्राउंड क्लियांस है बोड़ी साइड क्लेडिंग वो सब भी है और इंडिकेटर का कंट् -सी लगे गा इस बदस्व और ग्लाश इरया वो भी अच्छा है और चॉराइच इसका बढ़ियो जाती है इसका वील बेश जो हे वह च्रुटकी पन से ज्यादा और था जाता हो चार nodig लेकी प्रिक के प्र इंडिकेटर वह शारी चीज़े हाइंस चार एक मुझे कॉस कटिंग लगा, चार होते तो अच्छा होता है, बटे याच होके, वही सिल्वर कलर में इसके प्रेट्रीट्मेंट वह सब, ओवराल पीछे से अच्छा लगता, अगर उपर वाला पार्ट और थोरा चौरा होता, तो ज्यादा इसका मतलब रोट प्रेजेंस हो जाए, यहापे होक्स, लाइट और ओर फिनिशिंग अच्छी है और इसको सिंगल फोल्ड में ही फोल्ड कर सकते है, 60-40 में यह स्प्लेट नहीं होती, फिच इस ओके, स्पेर वील की बात करें, यह है 165 x 70 R14, एक साई स्मॉलर ही अपको मिलता है, तो ठीक है, यह पर प्लास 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 से अलग बनाता है, तो मेंटेन करने में थोड़ा बहुत आपको एज हो सकता है, यह प्लास्टिक वालेटी वह सब अच्छी है, यह पर पार विंडोस की गंडोल, पूरे नीचे चले जाते है विंडोस, एक लीटे की बॉटल आब रख पाएंगे, चार स्प से और ऐसे फुल डेनिम फिनिश के साथ यह पर आपको फैब्रीक सीज मिलती है, ओवरल यह वेरी कमफर्टेबल, और सारो पैचन्जिस के लिए आपर थी पॉइंट सीट बेल्ट है, अगर बीच के लिए भी हैड्रेस होता है, जैसे नियोस के टॉप विरेंट में आता है, तो अच्छा होता है, और यह सब उपर वाला पाड लेदर राइट है, और बाकी सब आपको ऐसे ब्लेक का मिलता है, डेनिम फिनिश के साथ, सो यह देख सकता है, लेगरूम बहुत अच्छी मुझे मिल जाती है, अन्धाय सपोर्ट वो भी अच्छा है, सो अवरा स्पेस के और एएरबेक्स देख सकते हैं, चैछे ऐरबेक्स टोरल, अच्छी मुझे जाती है, सब अच्छा है, सो हेड्रूम बहुत जादा मुझे मिल जाती है, अगर छे सारे छे बिटके भी हुए, आप कोई दिकत नहीं होगी, सो अवराल पीच्छे का कमफ़र्ट मुझे बहुत एक चीज मुझे मिसिन लगी वो है सेंटर आम्रेस्ट वो आपको नहीं मिल रहा है क्योंकि थ्रीपांच इट बेल देने की वज़र से वह उमिट हो गया है तोड़ा बहुत और ग्लास अप देख सकते हैं बहुत अच्छी है सो यह ओवर्र एक्सपिरेंस अच्छा अप्रेंट में चलते हैं सवाय इसको आपको यहां पर भी त्रेंट मिलता है चारो पाँड़ विंडोस के कंट्रो डायवर्स एट वला आपको आपको ऑटोड़न मिलता है अलोंग वेथ और अपने मिलता है इसे कुछ पड़र इसका न इंटिरियर के सीच के वह सब आप स्क्रीन पर मैं डिस्प्ले करवा दूंगा और इन सीच में एर बैग है सो सीट कवर्ज लगाने से पहले वह आप ठ्यान रखिएगा ऐसे इसका फ्यूलिट खुलता है यहां से हुड और जो एम्टी वेरियंट है वह आपको ऐसे स्पोर्ट मेटल पेडल्स मिलते हैं और पैडल शिफ्टर सबको मिल जाते हैं यहां पर पैडल शिफ्टर का कितना काम आएगा एम्टी में वह आपको टेस्ट डैव करके देखना है यहां पर प्रॉपर डेट पेडल भी है ट्रेक्शन गंट्रोल रियर वीव मोनिटर हेट लेट इंस्पारिशन हो रहा है यहां पर इसकी क्वालिटी फिट फिनिश अमेजिंग यहां पर फोन रखने के लिए स्पेस ग्लब बॉक्स अच्छे शेप का है यहां पर आपको कूलिंग मिल जाती है यहां पर हज़र्ड लैट का बटन आटोमेटिक लैमिक कंट्रोल आप आप यहां से आर एंडी और इसे मैनुल कंट्रोल भी आप ले पाएंगे सो यह सब ठीक है चावी की बात करें आपको ऐसे कुछ चावी मिलती है यहां पर लॉक अनलोग करना हो यहां से होल्ड करके रखने की बूट अनलोग हो जाती है काफी ब्रीम्यम की है यहां पर बॉटल ह निखले स्पेस, मैनुल हैंड्रेक, मैनुल आयर्विंस मिलते है बट यहां पर आपको SOS, टोवेवे अलर्ट और ब्लू लिंक कनेक्टिविटी मिल जाता है काफी कनेक्टिविटी ऑप्शन से जैसे आपके पाल जी ओफेंसिंग करना हो रिमूटली कार ओन आफ करना हो डि 2.51 इंच का यह फूल HD डिस्प्ले है और इस मोबाइल कनेक्टिविटी भी मिल जाती है आप एप मिलता है उसमें आप देख सकते हैं सारी चीज़े एक अच्छा पहल लगा किसों अगर यह नहीं लेना है तो वह SX आप्शनल ले सकते हैं चीज का कमफर्ट वो सब भी अच और आप वोईस कमांड से आप इसका डायरेकली संरूफ को सकते हैं इंगलिश वोसब सपोर्ट करती है अच्छी बरी संरूफ है ओपनिंग वोसब भी अच्छा टिंटेड भी मिल जाता है बड़ जब गारी चलती रहे तो इससे बचों को प्लीज इससे बाहर मत निगा लि और यहां पर आपको वो फुट्वेल लाइटिंग वो भी है शेटिंग उसके बाद रेडियो मीडिया क्वाइट मोड ब्लू लिंक कनेक्टिविटी इमैन्वल आफ सेफ कर सकते हैं शेटिंग्स पर जाएंगे सो वेहिकल सेटिंग्स पर आपको क्लस्टर क्लाइमेट इसका सब्सक्राइब इसका कामरा क्वालिटी गाइडलेंस मिल जाते हैं और वह भी एडप्टिव है इसका क्वालिटी वो सब अच्छा है इसका टॉप डॉन वी भी आप देख सकते हैं अगर कही पर पार्किंग बहुत कम है तो यह सब इन सब चीजहों में कोई भी कमी न सब्सक्राइब आपको डिजिटल स्पीड या पर डिजिटल आर्पीम कौनसे फ्यूल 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 लेवल इंजिन टेंपरेचर टाइम टूडल किलोमेटर कौनसे गेर पोजीशन पर है और दर्वाजा गारा खोल देते तो ऐसे आपको यहां पर एनिमिशिंस भी आता कोई दिक्कत नहीं है इसमें सेफ्टी की बात करें सो यहां पर आपको स्टेंडर्स चे एर्बैक्स एबेस एबीड एस सी वेहकल स्टेबिलिटी मैनेजमेंट हिल होल अपको मिल जाता है एंप वाले वेरियंस में आईसर विक्षाइज सीट मांस से से ब्सेफ्टी में कोई अच्छी कार है माइलेज आपको अल्मोस्ट यह क्लेम है 19 का आपको इजी लिए 15-16 शेहरों पे और 19-20 हाइवेस पे मिल जाएगा सी एन जगी भी ऑप्शन आपको मिल जाता है इस वेरियंट में ग्प्शन ओपको less